इस question में हमें क्या दिया हुआ है, square root of x upon y plus square root of y upon x it is equal to ten upon three and यहाँ पे x प्लस वाई की हमें वैल्यू दी हुई है कितनी, टेन। तो हमें यहाँ पे किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, एक्स वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये जो है x square root of x upon y plus square root of y upon x it is equal to ten upon three, इसका हम क्या कर लेंगे, स्क्वायर कर लेंगे बोथ साइड्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसकी स्क्वेयरिंग करते हैं पहले लेफ्ट हैंड साइड का, इसका whole square and ten upon three का राइट हैंड साइड में है ये, इसका स्क्वायर, ठीक है। तो इसको हम कंसिडर करेंगे ए और इसको हम कंसिडर करेंगे क्या, बी। तो a plus b whole square, तो यहाँ पे हमारी आइडेंटिटी यूज होगी a plus b whole square, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ए स्क्वायर। तो इसके लिए हम क्या राइट करेंगे यहाँ पे, जो ये है square root of x upon y इसका स्क्वायर एंड इसके बाद बी स्क्वायर, ठीक है ना, मीन्स जो है हमारे पास y अपॉन एक्स इसका square and plus two a b, ठीक है ना, टू मल्टीप्लाई ए क्या है यहाँ पे, ये है x upon y square root में, ठीक है, and multiply square root of y upon x it is equal to, ये यहाँ पे टेन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हंड्रेड एंड थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन। आगे करते हैं इसको, यहाँ पे ये देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो स्क्वायर रूट है ना, इसकी वैल्यू होती है हमारे पास कितनी, वन अपॉन टू, और पावर है इसकी मल्टीप्लाई टू, तो ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है ना, इससे कैंसिल हो जाएगा ये, ये इससे कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे बचा कितना, x upon y plus y upon x and plus two. देखो इसको ना हम कुछ इस तरह से राइट कर सकते हैं, square root of x upon y को square root of x and upon square root of y and multiply square root of y upon square root of x कर सकते हैं इसको राइट, ये हो जाएगा हंड्रेड अपॉन नाइन। तो यहाँ पे देखिए इसको हम कैंसिल आउट कर सकते हैं स्क्वायर रूट ऑफ एक्स से square root of x, square root of y से स्क्वायर रूट ऑफ वाई, ठीक है। इतना बचा यहाँ पे, तो हम इसका एलसीएम ले सकते हैं कितना, एक्स और वाई, इस पूरे का एलसीएम, ठीक है ना। तो एक्स वाई हो गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ठीक है ना, वाई से वाई कैंसिल, तो ये हो जाएगा x square and plus x से एक्स कैंसिल, तो हो जाएगा वाई स्क्वायर एंड यहाँ पे टू इंटू एक्स वाई, तो टू एक्स वाई, ठीक है। इट इज इक्वल टू यहाँ पे क्या बचा, ये बचा हंड्रेड अपॉन नाइन, ठीक है, इतना बचा यहाँ पे। अभी क्या कर लेते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा x square plus y square and plus two x y, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा नाइन, इट इज इक्वल टू ये हो जाएगा हंड्रेड इंटू एक्स वाई, ठीक है। X square plus y square plus two x y, इसको मैं क्या राइट कर सकता हूँ, देखो अगर मैं इसको कंसिडर कर, करता हूँ क्या ए, ठीक है ना, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। इसको मान लो मैं लेता हूँ ए स्क्वायर, इसको लेता हूँ मैं बी स्क्वायर एंड प्लस ये क्या हो जाएगा टू ए बी, तो ये क्या बन गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए मैं यहाँ पे क्या राइट करूंगा, a plus b means x plus y का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा x plus y whole square.
ठीक है, एंड मल्टीप्लाई में क्या है, नाइन है, and it is equal to ये है हंड्रेड एक्स वाई, ठीक है। तो एक्स प्लस वाई की जो हमें वैल्यू दी हुई है वो कितनी है, वो है टेन, तो टेन का square and multiply nine it is equal to hundred x y. तो ये कितना हो जाएगा, टेन का हो जाएगा hundred multiply nine it is equal to hundred x y. यहाँ पे ये हंड्रेड है, इस हंड्रेड से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचा, nine it is equal to x y, ठीक है, जिसको मैं राइट कर सकता हूँ x y it is equal to nine. तो एक्स वाई की हमारे पास वैल्यू आएगी नाइन।